NG news के सभी दर्शकों को नमस्कार। जिस प्रकार से एक बड़ा कार्यक्रम धन्ना भक्त की जयंती को लेकर किया जा रहा है गांव धनोरी के अंदर, तो गांव धनोरी के ही कुछ निवासी है, हम उनसे बातचीत करना चाहेंगे। अभी कार्यक्रम को लेकर कितना उत्साह है और किस प्रकार की तैयारियां हो चुकी है। सर नमस्कार।
नमस्कार जी।
क्या नाम है सर?
मेरा नाम रोशन लाल है जी। न्यूज़ सुनने वाले को सभी को राम राम।
तो सर जैसे एक बड़ा कार्यक्रम किया जा रहा है, उपराष्ट्रपति गांव में आ रहे हैं और धन्ना भक्त की जयंती को लेकर, और मनोहर लाल जो मुख्यमंत्री वो भी पहुंच रहे हैं, तो ऐसे में आप किस तरीके से देखते हो कि इतना बड़ा कार्यक्रम किया जा रहा है आपके गांव में?
हाँ जी। ये हमारे गांव का सौभाग्य है जी और धन्ना भगत की जयंती के उपलक्ष्य में आ रहे हैं। गांव में बड़ा उत्साह है, गांव पूरा सहयोग दे रहा और गांव की कुछ मांगे हैं।
हम्म, हम्म।
गांव पूरी आशा करता है कि सारे गांव की जितनी मांग है सभी पूरी होंगी।
अच्छा जी।
हाँ जी।
तो वो क्या कुछ लगता है कि जो आपकी मांगे हैं मुख्यमंत्री जी पूरी करके जाएंगे?
मुख्यमंत्री ने हमारे से आश्वासन दिया हुआ है कि मैं धनोरी गांव में आऊँगा, धन्ना भगत की जयंती पे समारोह में आऊँगा और जितनी गांव की मुख्य मांगे हैं सभी मैं पूरी करूँगा और बीजेपी सरकार आपके साथ है।
ठीक है। तो सर क्या लगता है कि इस प्रकार के जब कार्यक्रम होते हैं कहीं ना कहीं राजनीतिक हलचल भी तेज हो जाता है, तो लगातार मंत्री संतरियों का यहाँ पर आना लगा रहता है, तो आज भी एक विधायक आए हुए हैं, तो क्या लगता है कि किस प्रकार का कार्यक्रम और किस ऐसा कार्यक्रम पहले कभी आपके गांव में हुआ है नहीं हुआ है?
इससे जो ये प्रोग्राम है इसमें राजनीति का तो मेरे कुछ ज़्यादा नहीं लग रहा। जो विधायक जी आ रहे हैं ये अपना एक ढांडा खाप के एमएलए हैं पानीपत ग्रामीण से, और ये अपने भाईचारा में आ रहे हैं। धनोरी गांव को अपना बड़ा गांव मानते हैं, उस गांव में अपने भाईचारा में मिलने के लिए आ रहे हैं और प्रोग्राम की देखरेख भी की जाएगी।
ठीक है, ठीक। गांव के अंदर जिस प्रकार से उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी पहुंच रहे हैं, तो इस बात को लेकर राजनीतिक लोग हैं जो और जितने भी लोगों का उत्साह है यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो अभी देख सकते हैं जो महिपाल ढांडा जी हैं, पानीपत ग्रामीण से विधायक हैं, तो इनसे बातचीत करना चाहेंगे। आज यहाँ पर जब जायजा लेने पहुंचे तो किस प्रकार की तैयारियां देखने को मिली? सर नमस्कार, नरवाना पहुंचने पर।
जी जी धन्यवाद।
तो जैसे कल बहुत बड़ा प्रोग्राम है, धन्ना भगत की जो जयंती मनाई है, तो क्या लगा सर आज आपने जायजा भी लिया है? तो
अभी जायजा लिया नहीं है, अभी मैं आया ही हूँ। अभी जायजा लेने की बात भी नहीं, वो तो पूरी हरियाणा सरकार, पूरी टीम यहाँ पे गांव में है और गांव का जो कोऑपरेशन हम लोगों को मिल रहा है, सरकार को मिल रहा है, और ये कोऑपरेशन मिलने और ना मिलने की बात नहीं, बल्कि ये तो एक ऐसे व्यक्तित्व की जयंती बनाई जा रही है जिसको लेके बहुत उत्साह है, जोश है। भक्त धन्ना कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं थी।
एक ऐसा व्यक्ति तो जिसने हँसते हँसते खेलते खेलते बिल्कुल सहज परमात्मा को प्राप्त कर लिया हो, ऐसे व्यक्ति के जीवन के बारे में हम लोगों को नहीं पता था। और ये हम जैसी पीढ़ियों को अगर पता भी लगेगा तो उनकी जयंतियों के माध्यम से कुछ बड़े नेता, कुछ बड़े समाज के लोग, कुछ हमारे बड़े बुजुर्ग जो जो उनके बारे में हम लोगों को बताएंगे तो हम तो बच्चे हैं अभी, तो हम लोगों को तो, तो पता लगेगा कि भाई कैसे हमारे समाज में से कोई ऐसा इतना बड़ा भक्त जिसकी तुलना हम लोग मीरा से, जिसकी तुलना हम रविदास से, जिसकी तुलना हम कबीर से कर सकते हैं, ऐसे इतने बड़े व्यक्तित्व की अगर जयंती हरियाणा की सरकार बना रही है तो ये हमारे लिए बड़े गर्व और गौरव की बात है।
तो सर क्या लगता है कि जिस प्रकार से धनोरी गांव को ही चुना गया है और एक सरकारी कार्यक्रम मनाया गया है इसमें, क्योंकि पहले इस प्रकार का कार्यक्रम इस गांव में नहीं हुआ इतना बड़े लेवल का।
भाई धन्ना भगत जी का मंदिर सिर्फ धनौरी में ही है और कहीं नहीं है।
बिल्कुल।
और भगत धन्ना जी के आ, जीवन के बारे में सबसे पहले अगर हरियाणा में किसी ने आ, कभी कोई शुरुआत की होगी, कभी कोई पहल की होगी, तो वो हमारे इसी गांव के हैं। और ये मेरा सौभाग्य है कि मैं इसी गांव का हूँ और मेरे ही गांव में ये भगत धन्ना जाट की जो जयंती मनाई जा रही है, ये हमारे लिए बड़ी फख्र की बात है।
बिल्कुल। तो महिपाल जी, ऐसा नहीं लगता है कि जिस प्रकार से इसी गांव में धन्ना भगत जी का मंदिर है तो तो और गांव में भी मंदिर होने चाहिए ताकि इस प्रकार के कार्य दूसरे गांव में भी किया जा सके और विकास के जो कार्य है सरकार की तरफ से वहाँ भी किया जा सके।
विकास कार्य तो हम लोग कहीं छोड़ेंगे नहीं, विपक्ष कुछ ही बोलता रहे, कुछ कहता रहे, हमें उससे वो नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इस जयंती को हम लोग विकास के साथ जोड़ के नहीं देख सकते। ये हमारी भावनाओं का प्रश्न है, ये हमारे पूर्वजों की पहचान का प्रश्न है। इसके साथ हम लोग विकास को जोड़ के नहीं बोल सकते। मगर क्योंकि सरकार यहाँ पे आ रही है और सरकार की मर्जी है कि सरकार वहाँ पर आए हुए कुछ अगर कुछ चीज़ों को दुरुस्त करना है, कुछ चीज़ों को ठीक करना है, और उस गांव में जिसमें इतना बड़ा भाईचारा और जिस गांव ने एक विरासत को बचा के रखा, उस गांव में अगर कुछ करती भी तो ये भी हमारे लिए सौभाग्य की बात है। इसको हम डेवलपमेंट के साथ देख के नहीं, इसको हम लोग अपनी आस्था के साथ देख कर चल रहे हैं।
जी एक लास्ट क्वेश्चन है, जैसे गांव के अंदर उत्साह तो बहुत है लेकिन गांव वालों की एक सामूहिक मांगे जरूर है, तो वो आप जैसे लोगों का, आप जैसे विधायकों का साथ जरूर चाहिएगा उन मांगों को पूरा करने के लिए।
देखिए, जहाँ पर भी मुख्यमंत्री आते हैं या कोई बड़े नेता आते हैं तो स्वाभाविक बात है कि गांव की भी एक इच्छा रहती है और लोगों की भी एक इच्छा रहती है कि जब सरकार आपके घर पर आकर बैठी है तो कुछ ऐसी मूलभूत सुविधाएं, कुछ ऐसी ज़रूरी, कुछ बुनियादी चीज़ें जो वाकई में जिनका समाधान होना चाहिए या जो चीज़ें नहीं हैं वो चीज़ें गांव को, देहात को, हमारे लोगों को मिलनी चाहिए, तो वो मिलनी चाहिए। वो उनका मांगना उनकी जायज़ बात है। और जब आते हैं तो इस तरह की जो बातें होती है वो पूरी भी की जाती है और सरकार इसको लेके बहुत गंभीरता से सोच भी रही है और मुझे लगता है कि अच्छा ही होगा।
एक और लाइन सर, कल के लिए आप लोगों को निमंत्रण के लिए किस प्रकार से मैसेज देना चाहेंगे?
मैं तो कल यही कहूँगा कि देखिए, भक्त धन्ना जी सीधे सीधे परमात्मा के एक ऐसे स्वरूप थे, एक ऐसी आत्मा थे जिन्होंने बहुत सहज परमात्मा को पाया। और जब परमात्मा को पाया तो परमात्मा को पाना मतलब परमात्मा हो जाना है। और हम सब लोगों के लिए बड़े गर्व की बात है कि जहाँ पर हम लोग रविदास जी को पूजते हैं, महर्षि वाल्मीकि को पूजते हैं, हम लोग कबीर को पूजते हैं, हम लोग मीरा को पूजते हैं, ऐसे ही उसी श्रेणी के, उसी कैटेगरी के एक संत अगर उनकी जयंती बनती है तो स्वाभाविक बात है कि उस जयंती के अवसर पर हम सब लोगों को पहुंचना चाहिए। भक्त धन्ना किसी जाति विशेष के नहीं, बल्कि एक समाज की एक ऐसी धरोहर थी जिन्होंने परमात्मा तक जाने वाले रास्ते को इतना सरल, इतना सहज, इतना सुगम बनाया कि कैसे हम लोग परम तत्व को प्राप्त करके अपने अगड़े पिछड़े सब जन्मों के पाप कर्म और बंधनों को काट के अपने जीवन को धन्य कर सकते हैं और इस आवागमन के चक्कर से मुक्त हो सकते हैं। इतनी बड़ी व्यक्तित्व और इतनी बड़ी आत्मा के मैं कहूँगा जन्म जयंती अवसर पर सब लोगों में बड़ा जोश है, उत्साह, और सब लोग आएंगे। और आपके चैनल के माध्यम से आपके दर्शकों को भी मैं कहना चाहूँगा कि ये कोई राजनीतिक प्रोग्राम नहीं, ये हमारी भावनाओं का प्रश्न है, इसलिए सब लोग बड़ी संख्या में खूब धूमधाम से धनोरी गांव में पहुंचे। आप सबका स्वागत है।
धन्यवाद।
शुक्रिया।